हेलो जय हिंद साथियों, स्वागत है आप सभी का सत्य एक्सीलेंट यूट्यूब channel पे। साथियों, आज की जो हमारी वीडियो होने वाले ITI electrician theory ITI first year की होने वाले, जो कि आठ नंबर की वीडियो होने वाले, जिसमें आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए गए iti first year के। तो जितने भी आईटीआई के छात्र हैं इस वीडियो को देख रहे हैं, उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि आप सभी लोग वीडियो को पूरा देखिएगा। और इससे पहले कि आपने वीडियो नहीं देखी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ वीडियो मैं टोटल यहाँ पर बना चुका हूँ iti first year वालों के लिए। तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं। तो चलिए आज का क्वेश्चन शुरू करते हैं, क्वेश्चन नंबर इकहत्तर से, जिसमें क्वेश्चन नंबर इकहत्तर में पूछा जा रहा है कि दो, यहाँ पर कहा जा रहा है कि दोष सर्किट में अर्थात दोष में सर्किट को बाधित करने के लिए फ्यूज द्वारा लिया गया समय क्या है। सबसे पहले तो आप यहाँ पर जानिए साथियों, जो यहाँ पर फ्यूज घटक होता है उसके बारे में। देखिए, फ्यूज घटक किसको बोलते हैं, तो फ्यूज का वह भाग जो परिपथ को जोड़ने और तोड़ने का काम करे उसे हम फ्यूज घटक कहते हैं। और फ्यूज वाहक जो यहाँ पर दिया गया है उसको आप जान लीजिए। देखिए, फ्यूज जो आपका वाहक होता है साथियों, तो फ्यूज वाहक किसको बोला जाता है, फ्यूज का वह भाग जो बॉडी से ऊपर किया जा सके उसे फ्यूज वाहक कहते हैं। और एक और होता है आपका फ्यूज का आधार, ठीक है, जो कि फ्यूज का आधार एक होता है। तो फ्यूज का आधार किसे कहते हैं, देखिए यह बाहरी भाग होता है जो परिपथ से जोड़ने में सहायक होता है। और एक आपका होता है फ्यूज करंट। तो फ्यूज करंट जो होता है वो ऊष्मा उत्पादित किए हुए परिपथ को क्या करता है, धारा प्रदान करता है, तो वो आपका होता है फ्यूज धारा। एक और आपका होता है कट ऑफ गुणांक। तो परिपथ को तोड़ने में लगा समय जो होता है वो आपका कट ऑफ गुणांक कहलाता है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन में हमसे कह रहा है कि दोष में सर्किट को बाधित करने के लिए, बाधित मतलब क्या, रोकने के लिए फ्यूज द्वारा किया आ, लिया गया समय क्या कहलाता है। तो जो यहाँ पर फ्यूज में द्वारा जो बाधित समय में जो लिया गया है उसी को हम क्या बोलते हैं साथियों, कट ऑफ गुणांक बोलते हैं। क्या बोला जाता है, कट ऑफ गुणांक। और अभी मैंने आपको बताया कि परिपथ को तोड़ने में लगा समय कट ऑफ गुणांक कहलाता है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। इसमें दो तीन पॉइंट होती है, एक आपका फ्यूज वाहक होता है, एक आपका फ्यूज का आधार होता है, एक आपका फ्यूज करंट होता है और एक आपका कट ऑफ गुणांक होता है। तो इन सारी चीज़ों को आप ध्यान रखेंगे तो ऐसा यदि कोई भी घुमाकर सवाल पूछता है तो आप आसानी से इसका उत्तर दे पाएंगे। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर मिला लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम क्वेश्चन नंबर बहत्तर पे। ये क्वेश्चन जो है निमी क्वेश्चन बैंक से लिया गया है। आप सभी लोग क्वेश्चन बैंक देखेंगे तो आपको सेम क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे जो परीक्षाओं में ज़्यादातर पूछे जाते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर बहत्तर को देखिए, जिसमें कहा जा रहा है कि वायरिंग का टी सिस्टम किस स्थान पर सबसे ज़्यादा उपयुक्त है। सबसे पहले तो आप यहाँ पर टी सिस्टम मतलब कि टी प्रणाली को समझ लीजिए। देखिए इसका यहाँ पर जो टी प्रणाली होता है साथियों, इसका फायदा क्या होता है, तो इसका फायदा यह है कि इसमें दोष को यहाँ पर ढूंढना सबसे आसान होता है। क्या होता है, इसमें जो दोष होते हैं उसको ढूंढना सबसे आसान होता है। और जहाँ पर बहुमंजिला मतलब कि 10 या 20 या 30 यदि इमारतें होती है वहाँ पर इस टी प्रणाली सिस्टम का हम प्रयोग करते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल सही हो जाता है। बहुमंजिला भवन में किस स्थान पे सबसे ज़्यादा उपयुक्त है, जो क्वेश्चन में पूछा गया तो बहुमंजिला भवन में। तो ऑप्शन नंबर डी हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सभी लोग मिला लीजिएगा। और यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी प्रकार का डाउट है, आपको लगता है कि इसका आंसर ये नहीं ये होना चाहिए, तो आप लोग कमेंट में पूछिएगा, आपको जानकारी मिल जाएगी। चलिए आगे देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर तिहत्तर को, जिसमें क्वेश्चन नंबर तिहत्तर में पूछा जा रहा है कि सुरक्षित ठंडा मोड़ने के लिए, जो यहाँ पर ठंडा जो होता है उसको मोड़ने के लिए पीवीसी नली का अधिकतम आकार क्या है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। देखिए होम वायरिंग का नाम आपने सुना होगा साथियों, उससे पहले आप ध्यान रखिएगा यहाँ पर जो सुरक्षित ठंडा मोड़ने के लिए पीवीसी नली का जो अधिकतम आकार माना गया है, ये आपका न्यूनतम पहले बात करते हैं तो न्यूनतम जो इसका व्यास होता है वो कितना होता है, उन्नीस एम एम होता है। कितना होता है साथियों, उन्नीस एम एम होता है। और यदि अधिकतम की बात करें तो अधिकतम आपका पैंसठ होता है। कितना होता है, पैंसठ आपका एम एम माना जाता है। और पाइप की यदि मोटाई की बात करें तो ये आपका तीन एम एम होता है। कितना, तीन एम एम होता है। और सुरक्षित मोड़ के लिए यदि बात करें जो क्वेश्चन में पूछा गया है तो ये आपका पच्चीस एम एम होता है। कितना होता है, पच्चीस एम एम। तो इसमें क्वेश्चन में हमसे यही कह रहा है कि ठंडा मोड़ने के लिए पीवीसी नली का अधिकतम आकार क्या है, तो अधिकतम आकार जो है आपका ये पच्चीस एम एम है। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। सभी लोग मिला लीजिएगा। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौहत्तर पे, जिसमें क्वेश्चन नंबर चौहत्तर में पूछा जा रहा है कि होम थिएटर वाइंडिंग और पावर वायरिंग के लिए अलग वायरिंग की सिफारिश क्यों की जाती है। ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए होम वायरिंग और थिएटर यहाँ पर वायरिंग करें तो देखिए होम वायरिंग के अंदर से करंट निकलता है, सभी को मालूम होना चाहिए। लेकिन जो होम थिएटर वायरिंग होता है इससे जो आ, जो फ्रीक्वेंसी वाला आ, जो सिग्नल आ, निकलता है जो आपका, वो दोनों में आपका इंटरफेस होने लगता है। तो अर्थात हम यहाँ पर कह सकते हैं कि ये आपका वित्तीकरण होने लगता है। और यहाँ पर साथियों जो आपका सही दिया गया ऑप्शन में वित्तीकरण, वो आपका सी ऑप्शन दिया गया कि बिजली के वित्तीकरण से बचने के लिए। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ध्यान रखिएगा। ये आपका होम वायरिंग जो होता है वो अंदर से करंट निकलता है, लेकिन जो आपका होम थिएटर वायरिंग होता है ये आपका फ्रीक्वेंसी वाला होता है, सिंगल सिग्नल होता है जो कि ये आपका इस सिग्नल के द्वारा निकलता है। तो दोनों में आपका क्या होता है, इंटरफेस होने लगता है, तो इसी कारण आपका वित्तीकरण होने लगता है। मतलब कि ये वित्तीकरण एक प्रकार की यहाँ पर दोष है और इससे बचने के लिए यहाँ पर हम होम वायरिंग को अलग करते हैं और जो थिएटर वाइंडिंग है उसको हम अलग करते हैं। ये सबसे बड़ा इसको रीजन है, इसको ध्यान रखिएगा। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए साथियों आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पचहत्तर पे। ये थोड़ा सा यहाँ पर लंबा क्वेश्चन दे दिया गया, मैं इसको जूम कर देता हूँ, ध्यान से देखिएगा। इसमें पूछा जा रहा है कि प्रकाशीय परिपथ का नाम क्या है? ये जो आपके सामने दिखाया गया एक परिपथ का यहाँ पर नाम दिखाया गया जो कि प्रकाशीय परिपथ है और इसका यहाँ पर नाम पूछा जा रहा है। तो देखिए आप इस वायरिंग को आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। एक आपका यहाँ पर फिर यहाँ पर लगा गया है जो कि ये आपका फ्यूज यहाँ पर है, एक आपका यहाँ पर है, यहाँ पर है और ये आपका यहाँ पर, ठीक है, ये आपका स्विच लगा गया है। अब दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये आपका एक लैंप हो गया, दो, तीन और चार हो गया। और ये जो आपका दिखाया गया, देखिए यहाँ से आपका सप्लाई दिया जा रहा है यहाँ पर, ठीक है, एक आपका यहाँ पर न्यूट्रल है और एक आपका क्या है, लाइन है। और यहाँ पर जो जा रहा है आप एक और दूसरे से कनेक्ट हो जा रहा है और नीचे वाला जो जा रहा है यहाँ पर, तो इसमें क्या होता है, गोदाम वायरिंग में एक आप स्विच को ऑन करते हैं तो दूसरा आपका ऑफ हो जाता है। इस तरह इसका जो चलता है। और ये जो आपका प्रक्रिया देखने को मिलता है गोदाम वायरिंग में देखने को मिल जाता है, ठीक है, कौन सी वायरिंग में, गोदाम वायरिंग में। और इसमें ऑप्शन में हमारा कौन सा दिया गया, तो ऑप्शन नंबर सी दिया गया है, गोदाम लाइटिंग वायरिंग, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, मिला लीजिएगा। आगे देखते हैं साथियों क्वेश्चन नंबर छिहत्तर को, जिसमें पूछा जा रहा है कि कंड्यूट को मोड़ने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। जो कंड्यूट पाइप होती है साथियों, उसको मोड़ने के लिए यदि बात करें किस यहाँ पर उपकरण का उपयोग किया जाता है, तो एक आपका उपकरण होता है जिसको हम हिंकी के नाम से जानते हैं। आप वर्कशॉप में यदि प्रैक्टिकली किए होंगे, फिर जो छात्र फीटर के होंगे वो तो आसानी से समझ जाएंगे, फीटर में ज़्यादातर इसका प्रक्रिया प्रयोग होता है, तो इसको भी आप ध्यान रखिएगा। लेकिन Electrician में भी आपका चैप्टर में ये दिया गया है, तो इसको हम बोलते हैं हिंकी। क्या बोला जाता है, हिंकी बोला जाता है। तो ए ऑप्शन हमारा क्वेश्चन के अनुसार बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, मिला लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 77 को देखिए साथियों, जिसमें क्वेश्चन नंबर 77 में पूछा जा रहा है, काफ़ी इजी क्वेश्चन है कि एमसीबी का विस्तार क्या है। देखिए एक आपका होता है जो आपका एमसीबी होता है जो क्वेश्चन में पूछा गया, एक आपका होता है साथियों ईएलसीबी होता है, ये भी कई बार पूछा जाता है, ईएलसीबी होता है, ठीक है, क्या होता है, ईएलसीबी होता है। और एक आपका होता है जो कि, अ, एयर सर्किट ब्रेकर होता है, एसीबी होता है, ठीक है, एसीबी होता है। तो ये सारी दो यहाँ पर तीन मैंने बताया है, इसका शॉर्टकट की पूछा ही जाता है। तो एमसीबी का ध्यान रखिएगा, इसको मिनिएचर सर्किट बोला जाता है, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। और इसमें ऑप्शन में जो हमारा दिया गया है मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, वो ऑप्शन नंबर सी दिया गया, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब यहाँ पर ईएलसीबी देखिए, तो ईएलसीबी का पूरा नाम होता है अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, इसको भी ध्यान रखिएगा। और ये जो आपका होता है एसीबी, इसको बोला जाता है एयर सर्किट ब्रेकर, ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर साथियों क्वेश्चन के अनुसार हमारा सही हो जाता है ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 78 को, जिसमें क्वेश्चन नंबर 78 में पूछा जा रहा है कि ईएलसीबी का विस्तार, जो कि मैंने आपको अभी ऊपर बताया कि ईएलसीबी का पूरा नाम क्या होता है, इसका अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर होता है। मैंने आपको बताया ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है और परीक्षा में ये पूछने के पूरे चांस है। तो यहाँ पर साथियों जो हमारा सही हो जाता है को ईएलसीबी का उद्देश्य क्या है, मतलब कि इसका प्रयोग यहाँ पर पूछ रहा है कि ये किस लिए किया जाता है, तो ये प्रयोग किया जाता है साथियों जो कि अवशेष धारा को देखने के लिए। तो यहाँ पर आपका सही हो जाता है ऑप्शन नंबर बी, लेकिन ईएलसीबी का पूरा नाम भी ध्यान रखिएगा, अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नासी को, जिसमें पूछा जा रहा है कि आगत बिजली आपूर्ति में प्रदान किए गए फ्यूज कट का उद्देश्य क्या है। जो फ्यूज कट होता है उसका क्या यहाँ पर कार्य होता है, उद्देश्य क्या होता है इसका, ये क्वेश्चन में पूछा गया। तो इसका उद्देश्य वो होता है कि जो भार होता है, ठीक है, उसको क्या करे, ये लाइन अतिभार नहीं दे, मतलब कि यह सुनिश्चित करने के लिए लाइन अतिभार मतलब कि अधिक न दे, जितने यहाँ पर जरूरत है उसके अंतर्गत ये आपका प्रोवाइड करें। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है, ध्यान रखिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर देखिए 80 को साथियों, जो कि यहाँ पर पूछा जा रहा है कि डाई स्टॉक सेट क्या उपयोग है। डाई स्टॉक जो आपका सेट होता है इसका उपयोग क्या होता है, तो इसका उपयोग कहाँ पर किया जाता है, जो पाइप होती है, बेलनाकार पाइप होती है, उसके जो बाहरी थ्रेड होते हैं उसको काटने में इसका उपयोग किया जाता है डाई स्टॉक का। और यहाँ पर ऑप्शन में जो हमारा मैच करा है ऑप्शन नंबर सी मैच करा है, तो सी ऑप्शन हमारा क्वेश्चन के अनुसार करेक्ट आंसर हो जाएगा। उम्मीद है आपको जानकारी पसंद आई होगी। पसंद आई तो वीडियो पर लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको डेली इस तरह की वीडियो मिलती रहे और इसका आप लाभ उठाते रहें।